हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? मेरे यूट्यूब चैनल में आपका सभी का स्वागत है। तो मैं अनुराधा और मुझे आशा है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो हम तो अच्छे हैं, लेकिन बेबी थोड़ा बीमार हो गई है, अंशु। तो अंशु हम लेके आए हैं आज। अचानक हमें हॉस्पिटल आना पड़ा क्योंकि कल थोड़ा नॉर्मल से उसको बुखार था, लेकिन रात भर बहुत बुखार आया उसको। ना सोई वो, कुछ भी नहीं खाना, मतलब दूध भी नहीं पी रही थी, सिर्फ हाँ थोड़ा थोड़ा सा पी रही थी, ट्वेंटी फाइव एम एल बस। मतलब जब डिलीवर होते हैं बेबी तब पीते हैं ट्वेंटी फाइव एम एल। तो अभी वो वैसी हालत हो गई थी उसकी। तो हम अचानक से हमारा नंबर लग गया, क्योंकि फ़ोन में नंबर लगाना पड़ता है जहाँ पे हम हॉस्पिटल में आए हैं, हमारे जो भी सिटी में हॉस्पिटल है, ये स्पेशल बच्चों का ही हॉस्पिटल है, तो उधर आए हैं हम। तो अच्छा हुआ हमारा नंबर लग गया। तो हमें ढाई बजे के आसपास बुलाया था उन्होंने, तो हम सब आ गए। मेरे साथ आए हैं सासू माँ आए, सासू माँ के पास ही दिए हैं शानू को, और मेरे हस्बैंड आए हैं, मेरे ससुर जी आए हैं। तो थोड़ा थोड़ा ही दूध पी रही है और, और इतनी ज़्यादा उल्टियाँ हो रही है उसको। और हमा हमारा मौसम भी चेंज हो गया क्योंकि हम कर्नाटका से जर्नी किए हैं महाराष्ट्र में, तो हमें भी थोड़ा थोड़ा खांसी हुई है, लेकिन हम थोड़ा बेटर फील कर रहे हैं क्योंकि हमने दवाई ले ली थी। लेकिन बच्चों का बहुत मुश्किल होता है। तो मैं उसको हंसाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो कुछ भी नहीं, स्माइल तक नहीं दे रही थी। तो देखो उल्टी कर ली उसने बहुत ज़्यादा। उसको बस जैसे ही दूध पिलाती हूँ मैं वैसे ही वो उल्टियाँ कर रही है। तो हम डॉक्टर के पास गए हैं अंदर, लेकिन फ़ोन अलाउड नहीं था उधर, तो उधर का नहीं शूट कर पाई मैं। तो हम थोड़ा गैलरी में बाहर, हॉस्पिटल के बाहर गैलरी, उधर बैठे हैं। तो उसको भूख लग गई थी, डॉक्टर ने बोला कि मतलब जितना उसको पीना है वो पी लेगी, लेकिन ज़बरदस्ती मत करो। लेकिन माँ होती है ना कि भाई हाँ बच्चा भूखा है और उसको थोड़ा दूध पिलाना है, थोड़ा ज़्यादा पिएगी तो थोड़ा अच्छा रहेगा। तो इतना वीकनेस आया है अंशु को, कुछ नहीं कोई बोल मतलब ऐसे मम्मा मम्मा करती है, बोलती है थोड़ा बहुत, स्टार्ट किया है उसने बोलना, लेकिन नहीं कुछ भी नहीं बोल रही है वो अभी, ना हंस रही है। इतनी ज़्यादा भीड़ थी बच्चों के, छोटे छोटे बच्चे बहुत बीमार हुए हैं। और अंशु तो ना हंस रही ना कुछ, तो उसने <laughs> उल्टी किया था मेरे ऊपर कर ली। मैंने जैसे ही उसको मेरी आई ने दूध पिलाया तो उसने डायरेक्ट ही उल्टी कर लिया। आई पहुंच रहे हैं <laughs> और पहुंच लिया था अभी। तो अंशु को मैं थोड़ा सा ऐसे घुमा रही हूँ।
लेकिन देखो कुछ स्माइल नहीं, कुछ भी नहीं। उतना बुखार था उसको, रात भर उसने ना हमें सोने दिया, हम बहुत डर गए क्योंकि इतना अंदाज़ा नहीं है मुझे भी। फिर मैं सासू माँ के पास गई, सासू माँ भी वो पूरी रात नहीं सोए हैं हम। तो हाई सासू माँ बहुत डर गए हैं कि पता नहीं अभी डॉक्टर क्या बोलेंगे और क्या होगा आगे और कहीं एडमिट ना कर दे, क्योंकि मैं तो सबसे ज़्यादा डरती हूँ कि जब बेबी एडमिट होता है, क्योंकि अंशु जब हुई थी तो सात दिन के बाद उसको पीलिया हो गया था। तो मुझे तो कुछ भी अंदाज़ा नहीं था, लेकिन मम्मी साथ में थे, लेकिन अभी बड़े बड़े हैं तो उनको एक्सपीरियंस रहता है। तो उन्होंने बोला कि बेबी की थोड़ा जो त्वचा है वो पीली पीली हो रही है। और मैं बोल रही हूँ नहीं नहीं, उसको मैंने येलो ड्रेस डाला था तो उसके थ्रू हुआ होगा कुछ, तो नहीं, वो बोले नहीं नहीं हॉस्पिटल जाना है हमें। तो जैसे हम गए तो उसका पीलिया बहुत हाई हो गया था और वो बोलते दस के नीचे रहना चाहिए, लेकिन उसका बीस के आसपास पहुंच गया था उसका पीलिया। तो उसको अचानक से एडमिट कर लिया था। सबसे डरती हूँ मैं कि कहीं पता नहीं एडमिट ना कर ले, क्योंकि फिर बच्चों के बहुत हाल होते हैं, ब्लड टेस्ट वगैरह होते हैं। और अंशु रो रही थी तो मुझे बहुत ऐसा लग रहा था कि अभी पता नहीं क्या करूँ मैं, क्या करूँ। तो जो हम डॉक्टर के पास आए हैं उधर आधे तो नंबर जो उन्होंने भी फ़ोन में सुबह ही लगते हैं नंबर, सिर्फ आधा घंटा ही नंबर लेते हैं। और डॉक्टर जो है बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस है उनको। तो आधे तो बिना नंबर के डॉक्टर चले गए। जैसे हम पहुँचे हाँ ढाई बजे, अच्छा हुआ हम थोड़ा जल्दी पहुँच गए, लेकिन बाद में जो भी आए उन्होंने नंबर लगा के रखे थे, वो सब जा रहे थे और हमें पूछ रहे थे कि आपका हो गया क्या, तो हमने बोला हाँ हमारा हो गया है। बोला अच्छा हुआ, ले हमारा तो नंबर ही नहीं लगा, डॉक्टर ही चले गए। तो बहुत अच्छे डॉक्टर हैं। और अंशु अभी मैं उसको लिए हुए थे तो ऐसी ही बस पड़ी हुई है, बस सर ऐसे लगाया हुआ है मेरे <laughs> शोल्डर में। तो मैं आई को बोल रहे थे, आई आई ने भी हाँ कुछ नहीं खाया था हमने सुबह से, क्योंकि अंशु का बहुत वीकनेस हुआ था, तो हम उसके पीछे पीछे भागे रहे, क्योंकि बहुत डर लगता है बच्चों के लिए, बहुत परेशान हो जाते हैं। और फिर आई बोल रहे थे अभी थोड़ा ठीक लग रहा था उसको, डॉक्टर ने बोला कुछ प्रॉब्लम नहीं है ज़्यादा, उसको थोड़ा वो वातावरण चेंज हुआ है इसलिए। तो अंशु और अंशु को बहुत वीकनेस आया है, मतलब डॉक्टर ने बोला अच्छी है, मतलब उसका जो वेट वगैरह है, लेकिन मुझे लग रहा था नहीं, थोड़ा और होना था, क्योंकि हमने अभी वो ग्यारह मंथ को स्टार्ट हुई है, तो जब वो नाइन मंथ की थी तब मैंने उसका वेट चेक किया था, तो उधर उतना था, तो सिर्फ फिफ्टी ग्राम उसका अभी तक बढ़ा है। बहुत बीमार हुई थी वो पीछे भी, क्योंकि उसको अभी दांत आ रहे तो उसको बहुत लेट दांत आ रहे हैं। अभी किसी किसी बच्चे को क्या होता है कि जो मेरे साथ डिलीवरियाँ हुई मतलब उन बच्चों को सिक्स मंथ के दांत आ गए हैं, लेकिन अंशु को बहुत लेट हो रहा है दांत का जो प्रोसेस है, वो अभी ग्यारहवें मंथ में आ रहे हैं, उसको स्टार्टिंग है ग्यारहवा मंथ तो उसको अभी एक दांत आ गया तो दूसरा आ रहा है तो डॉक्टर बोले उस वजह से भी वो हो सकता है उसको उल्टियाँ हो रही है। अभी लूज़ मोशन भी हो रहा है उसको। दो दिन पहले तो नहीं था, लेकिन अभी हो रहा है उसको लूज़ मोशन भी। बस ऐसे ही पड़ी रही है, <laughs> बस ऐसे ही लेके चुप रहती है, एकदम ना खेलती है ना कुछ, बस ना हंसती है। तो हम भी परेशान हो गए थे अंशु को ले देख देख के ऐसे। तो उसको फिर से थोड़ा फीडिंग करवा रहे थे हम। पहले करवाया था तो उसने पूरा उल्टी का ही निकाल दिया था, उल्टी कर दी थी उसने <laughs> मेरे ऊपर ही। और अभी फिर से करा, कर रहे थे उसको फीडिंग, लेकिन थोड़ा थोड़ा ही करवा रहे थे क्योंकि डर लगता है कि कहीं फिर से ना कर दे उल्टी। तो मेरे हस्बैंड और मेरे ससुर जी गए हैं और मेडिकल में जो भी टैबलेट वगैरह दवाइयाँ दी हैं डॉक्टर ने, लेकिन कुछ एक दवाइयाँ मेरे पास पहले से ही है। जो भी जब मेरी डिलीवरी हुई थी उधर भी बहुत अच्छे डॉक्टर थे, तो उन्होंने पहले ही दी थी मुझे, टॉनिक वगैरह रहते हैं और वो है तो वो नहीं ले रहे हैं हम, जो भी दूसरे हैं सर्दी के हो गए, उल्टियाँ वगैरह के, वो ले रहे हैं टॉनिक वगैरह। तो बस अंशु अच्छे से ठीक हो जाए बस, और क्या चाहिए एक माँ के लिए, उसका बेबी अच्छा रहे बस। तो इधर से इन होते हैं लेकिन अंदर मोबाइल अलाउड नहीं है तो नहीं लेके गई मैं, तो हम बाहर ही बैठे हैं। बहुत भीड़ है, लाइन में लगे हुए हैं लोग। तो सुबह से मतलब साढ़े सात बजे के आसपास खुलता है हॉस्पिटल और शाम को बंद होता है, लेकिन डॉक्टर ही जा चुके थे अभी। अच्छा हुआ हमारा हो गया था। तो हमारा सामान भी ऐसे हमने बाहर ही रखा हुआ था, हमें साथ में ही लेके आए थे उसको थोड़ा सा दूध वगैरह। तो छोटे से इतना छोटे छोटे बेबी लेके आए हैं क्योंकि सर्दी आजकल मौसम ही वैसा हुआ है, विंटर स्टार्ट हुआ है। तो यही जो बेबी है पीछे हमारे साथ बोल रहे थे आपका हो गया, हमारे हमारा हो गया। यही छोटा सा बेबी है, अभी फाइव मंथ का बेबी है, तो उसको भी सर्दी हो रही है क्योंकि वो छाती भर जाती है सर्दी से, तो फिर एडमिट हो जाते बेबी। तो अंशु का ऐसा कुछ नहीं था, तो इतना नहीं बोले डॉक्टर की नहीं है, आप सिर्फ उसको दाल का पानी दो, फिर चावल का पानी। वैसे तो मैं उसको देती हूँ दाल वगैरह पानी, और खिचड़ी बनाती हूँ, मूंग दाल जो होती है थोड़े से चावल डाल के, तो वैसे खिचड़ी खिलाती हूँ। <laughs> अंशु अंशु उसकी दादी माँ पिला रहे थे उसको दूध। मैं पिला रही थी लेकिन वो बोले नहीं मेरे पास दे दो, मैं पिलाती हूँ दूध। तो मैंने सोचा मैं थोड़ा सा आपके साथ शेयर करूँ कि हमारी आज हालत कैसी हुई है। सुबह से बहुत ज़्यादा परेशान थे हम दो दिन से, क्योंकि अभी तक आए हुए हमें दो ही दिन हुए हैं और अंशु बीमार हो गई। और बस अभी आज तो ठीक ही है मौसम भी, ना ज़्यादा धूप है ना ज़्यादा बादल है, मतलब बारिश का मौसम है, लेकिन आज इतना ठंड नहीं है। दो दिन तो इतनी ठंड लगी हमें और अंशु को और ज़्यादा सर्दी बढ़ गई फिर। तो मैं थोड़ा बाहर आई थी, तो इधर हाईवे टच ही है ये हॉस्पिटल, तो साथ में इधर इधर ये है हॉस्पिटल जो साथ में है, जो भाजी मार्केट है पीछे लाइन में लगे हुए हैं। तो सासू माँ बोल रहे थे कि चलो हम थोड़ा सब्जी ले लेते हैं, नज़दीक है तो ऐसी पैदल जाके ले लेंगे सब्जी। तो लेकिन अब तक हस्बैंड और ससुर जी नहीं आए थे, वो मेडिकल थोड़ा दूर है तो उसी मेडिकल में मिलती है जो मतलब जो डॉक्टर लिख के देते हैं दवाइयाँ। तो वहाँ गए थे, वो अभी आए नहीं थे तो आई अंशु को दूध फीडिंग करवा रहे थे और मुझे भी ऐसा लग रहा है मुझे भी सर्दी हो रही है अभी। <laughs> तो हम आ गए थे अभी सब्जी लेने के लिए। तो अदरक बहुत अच्छा, अभी ठंड में चाय में बहुत अच्छा लगता है अदरक की चाय पीना, तो अदरक ले रहे थे आई। और अभी देख रहे हैं क्या, मुझे पूछ रहे हैं क्या सब्जी खानी है। तो हमें फ्लावर अच्छी लगती है महाराष्ट्रियन, मतलब जहाँ मेरा ससुराल है वहाँ पे बहुत अच्छी बनाते हैं काली सब्जी। ये देखो हरा हरा धनिया और महाराष्ट्रियन लैंग्वेज में इसको बोलते हैं कोथम्बीर। और अभी ये फ्लावर लेनी है बोल रहे हैं, अच्छी है, ताज़ी ताज़ी फ्रेश फ्लावर है, तो वही लेने हैं हमें। अभी फ्लावर ले लिए हमने, अदरक ले लिया थोड़ा। और कुछ एक सब्जियां थी जैसे मेथी हो गई, शेपू हो गई, वो इधर नहीं दिख रही थी, हमने सब पूरा चारों तरफ देख लिया था, इधर नहीं थी, तो हमें दूसरी जगह जाना पड़ेगा। उधर उस पर मेथी ज़्यादा अच्छी लगती है ठंड के टाइम में, और मेरे ससुर जी को मेथी बहुत पसंद है <laughs> और हस्बैंड को भी पसंद है। मुझे पसंद है, लेकिन मुझे जो मूंगफली वाली मेथी रहती है वो ज़्यादा पसंद नहीं, सूखी मेथी पसंद है। लेकिन जहाँ मेरा ससुराल है उधर पतली मेथी बनाते हैं, मतलब मूंगफली वगैरह का कूटने, उसको ग्राइंड करके थोड़ा सा पानी डाल के बनाते हैं मेथी। तो मुझे वैसी नहीं पसंद, मुझे सूखी वाली मेथी अच्छी लगती है। वो भी रोटी के साथ नहीं अच्छी लगती है, <laughs> चावल के साथ ही अच्छी लगती है। तो बस इधर तक ही है ये सब्ज़ी, थोड़ा आगे भी है, लेकिन वो थोड़ा सा दूर है। तो ये हरी मिर्ची तो आई बोले और कुछ लेना है क्या? तो मैंने बोला देखते हैं आगे मेरे फ्रूट्स लगे हुए हैं, पपीता, एप्पल और संतरे भी हैं और अमरूद और बैर। लेकिन नहीं, ठंड में नहीं लेने में सर्दी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। आई बोले टमाटर लेने हैं, मैंने हाँ टमाटर ले लो, क्योंकि टमाटर मेरी सब्जियाँ ज़्यादा का टमाटर की सब्ज़ी रहती है, ग्रेवी वाली सब्जियाँ। लेकिन मतलब मेरी आई जो है वो ये मूंगफली वाले ही ज़्यादा खाते हैं तो टमाटर इतना इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन मेरे लिए लगते हैं। क्योंकि मैं हिम, जो भी अभी हिमाचली सब्जियाँ हैं उसमें तो टमाटर और प्याज लगता ही है तो ग्रेवी बना के वैसी बनाती हूँ मैं। तो थोड़ा आगे जा रहे हैं, इधर टमाटर ले लिए और इधर अच्छी अच्छी हरी मिर्च थी ताज़ी ताज़ी और नींबू, शिमला मिर्च शिमला मिर्च तो मुझे नहीं पसंद ज़्यादा। हाँ कभी कभी हुआ तब खाती हूँ, नहीं तो नहीं खाती। और ये हिमाचली लैंग्वेज में बोलते गंगहरी, जो मूली के साथ में ही है। और इधर दौड़ का ही बोलते हैं महाराष्ट्र लैंग्वेज में। तो मेरा दोनों प्रकार की <laughs> भाषा हो जाती है, मिक्स हो जाती है मेरी। एक तो हिंदी मिक्स होती है और मराठी मिक्स हो जाती है। तो कुछ वर्ड नहीं पता लगते हैं मुझे तो मैं आई से पूछती हूँ कि इसको क्या बोलते हैं। क्योंकि हमारे उधर अभी गवार जो रहते गवार भी रहते हैं, एक छोटी छोटी रहती मिर्ची जैसी रहती है उसकी सब्ज़ी। तो वो मैंने हिमाचल में कभी नहीं खाई है, वो मतलब जहाँ पे मेरा मायका है उधर नहीं खाई है तो इधर खाई है मैंने, बहुत अच्छी लगती है। लेकिन कुछ एक सब्जियों के नाम है जो नहीं मालूम है मुझे। अभी मेरे हस्बैंड भी आ गए थे, वो बोल रहे थे हुआ कि नहीं, अंशु रो रही है, क्योंकि हमने मेरे ससुर के पास दे दिया था अंशु को। आज उसकी पता नहीं क्या थोड़ा चिड़चिड़ी ही हुई है, रोई जा रही है, बस उसको इतना हमें जो हमारे उधर बे, बेल कर्नाटका के डॉक्टर हैं उनके पास हमने सब दवाइयाँ ली थी उसको, सर्दी की दवाइयाँ, उल्टी की दवाई, लेकिन उल्टी की दवाई से तो पड़ गया थोड़ा बहुत फ़र्क, लेकिन सर्दी को कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा उसको, और बुखार को भी नहीं, बुखार फीवर का भी था दवाई, लेकिन नहीं, उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो ये है वो हॉस्पिटल जो है साथ में ही है, और मेरे ससुर जी ने लिया है अंशु को। <laughs> अंशु अंशु बस रोए जा रही है, बस कुछ स्माइल नहीं, कुछ नहीं, क्योंकि बच्चे का पेट जब तक भरा नहीं होता तब तक वो रोता ही है। अभी हम तो ट्राई कर रहे हैं अंशु को, उसको मैंने सेरेलैक्स वगैरह भी दिया, मैं उसको सेरेलैक्स भी देती हूँ, लेकिन वो भी नहीं खा रही है वो। <laughs> अंशु को अंशु के डैडी ने उठा लिया था ऐसे ऊपर। तो अभी आ गए थे, हम ले लिया था, हमने बैंगन ले लिया, टमाटर और फ्लावर लिया था। पर लेकिन इधर जो है वो मूंगफली की मूंगफली भी लेनी थी हमें, तो मूंगफली नहीं मिली। और मेथी की सब्ज़ी लेनी है, मेथी की, तो वो भी नहीं थी इधर, तो हम अभी दूसरी जगह देखेंगे, साथ में ही है आगे। तो <laughs> अभी अंशु रोई जा रही थी और अंशु को आई ने छोटे से ड्राई सीट जैसा ब्लैंकेट है वो लिया हुआ है, क्योंकि गाड़ी में उसको हवा ना लगे इसलिए उसको ऐसे ले रहे हैं आई। तो आई बहुत अच्छा लेते हैं, मुझे भी ऐसे नहीं आता है लेने के लिए, इतना एक्सपीरियंस नहीं है, तो ले लिया था, लेकिन वो रो रही थी तो फिर से उसको निकाल दिया। <laughs> और अभी बस हम जाने वाले हैं दूसरी जगह, मतलब जहाँ पे सब्जी मिलती है। तो इधर चाय पी रहे थे तो वो हस्बैंड बोल रहे चाय पीनी है क्या, <laughs> तो नहीं पिया हमने चाय वगैरह, क्योंकि अंशु ऐसी चिड़चिड़ी हुई थी, क्या पता मतलब उसको थोड़ा गले में भी दर्द था। अभी अपनी हालत, हम इतने बड़े हैं लेकिन हमारी हालत इतनी ख़राब हो जाती है जब सर्दी होती है, तो ये तो बच्चा है तो इसको तो भाई ना बोल सकते हैं ना कुछ। तो अभी आ गए हम दूसरी मार्केट में जहाँ पे आ, हरी सब्जियाँ रहती है, जैसे ये शेपू की सब्जी है, शेपू की भाजी बोलते हैं इसको। अभी देखो ये भी नहीं खाई थी मैंने हिमाचल में, मेथी तो हाँ खाई है लेकिन सेपू की भाजी नहीं खाई थी कभी, लेकिन बहुत टेस्टी बनती है सेपू की भाजी भी। मुझे सूखी सूखी सब भाजियाँ पसंद है। तो इधर मेथी थी तो मेथी ले रहे हैं आई, फ्रेश मेथी है तो। और बोल रहे थे ऐसे ही डालना है इसको उल्टा, तभी फ्रेश रहती है सब्जी, नहीं तो ऐसे सीधा डालेंगे तो फिर वो सूख जाती है। तो इधर भी आई बोल रहे थे मिर्ची लेनी है हरी, अभी हरी मिर्ची तो एक थोड़ा बड़ी थी और एक थोड़ा छोटी वाली थी। तो नींबू थे, लेकिन हमारे घर में मैंने आपको बताया होगा नींबू का पेड़ है, तो उधर बहुत सारे नींबू लगते हैं उस पेड़ में, तो लेने की ज़रूरत नहीं रहती। लेकिन जहाँ पे हम कर्नाटक में थे वहाँ पे ले लेने पड़ते थे, लेकिन जब आई आए थे उधर तो आई बहुत सारे नींबू लेके आए थे हमारे लिए, तो बाद में कोई टेंशन ही नहीं रहा नींबू लेने का, क्योंकि हस्बैंड नींबू पानी ज़्यादा पीते हैं और गर्म पानी वगैरह में लगता है नींबू डाल के सुबह सुबह। मैं मुझे नहीं पसंद, मैं नहीं लेती हूँ। और बोले शिमला मिर्च लेनी है, अभी मुझे तो नहीं पसंद, लेकिन घर वाले खाते हैं शिमला मिर्च, तो आई ले रहे हैं शिमला मिर्च। और अंशु को उठाया ही है, अंशु बस देखी जा रही है, गाड़ियाँ देख रही है।
और शिमला मिर्च वगैरह मिर्ची लिया और बस वही ले रहे थे क्योंकि हमने फ्लावर वगैरह पीछे पीछे वाले भाजी मार्केट में ही ले ली थी। सब्ज़ी देख के तो ऐसा लगता है कि सब सब्ज़ियाँ उठा के लेके चलूँ, लेकिन कुछ एक सब्ज़ियाँ पसंद नहीं आती हैं मुझे तो। और अभी ससुर जी बोल रहे हैं कि क्या लेनी है ले लो, और दूसरी जगह में रह गया क्योंकि आई को उप, उपवास है, व्रत है, सोमवार का व्रत करते हैं आई। मतलब जब से शादी हुई है आई की, हमारी सासू माँ की, तब से मतलब व्रत पकड़े हुए हैं, हर सोमवार करते हैं।
प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।